मारूती सूजू की की नई कार फ्रॉंक्स भारती बजार में एंट्री करने के लिए पूरी तरहा से तयार है इसे कंपणी के मारूती सूजू की ब्रेजा और बलीनो के बीच में प्लेस किया जाएगा वहीं इसे एक किफायती SUV के रूप में भी देखा जा रहा है जिसमें फिलहाल टाटा पंच अपना दबदबा कायम किये हुए है ऐसे में बहुत से लोग इस बात को लेकर कनफ्यूस हो सकते हैं कि उन्हें टाटा पंच खरीदनी चाहिए या फिर मारूती सुदू की फ्रॉंक्स पर दाव लगाना चाहिए पारकिंज कैमरे की सुविधा मिलती है हम सभी जानते हैं कि 360 डिग्री से गाडे को पारक कर पाते हैं साथी भीढ़ भाड वाले इलाकों में भी आपको इस कैमरे की काफी जादा मदद मिल जाती है वाइरलेस फोन चार्जर Fronks के Top Variant में Wireless Phone Charger की सुवीधा भी हमको मिलती है जबकि Tata Punch में सिर्फ USB Charger ओफर किया जाता है पता दे कि Fronks में Wireless Android Auto और Apple CarPlay की सुवीधा भी है जो यह कि Tata Punch में नहीं मिलती LED Headlight Maruti Fronks के Top Variant में LED Headlights दी गई है जबकि Punch में Halogen Based Projector Headlights मिलती है और लेकिन यह यह है कि Fronks में Fog Lights नहीं दी गई है जबकि Punch में Corning Function के साथ Halogen Fog Lights भी मिल जाती है Head Up Display Maruti Fronks में आपको Heads Up Display का Feature भी दिया गया है जो कि Tata Punch में नहीं मिलता इस डिस्पले में आपको Fuel Efficiency, Wheel Speed, Engine RPM जैसी जानकारे दिखती रहती है कमपणी ने इस फीचर के शुरुआत माहूरती बलीनों के साथ की था Paddle Shifters 96 Speed Talk Converter Automatic Transmission के साथ माहूरती Suzuki Fronks में Paddle Shifters भी दिये गए है यह फीचर Tata Punch में आपको नहीं देखने को मिलता हलाकि आपको यह बता दे कि Fronks के केवल Turbo Petrol Variate में ही Paddle Shifters दिये जाते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही उमीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी, informative लगी होगी इसको लाइक करें, अपने दोस्तों परिवावालों के साथ शेयर करें और ऐसी वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चानल को अभी सब्सक्राइब करें